देखते ही देखते पूरे इलाके के मेडिकल स्टोरों के तमाम दुकानों से कंडोम खत्म हो जा रहे हैं और दुकानदार भी हैरान है कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ है कि पिछले कुछ वक्त में कंडोम की बिक्री में कई गुना बढ़ोतरी हो गई है। दुकानदारों का कहना है कि हमारे पास स्टॉक आता है और उसके कुछ घंटे में ही वह सब कुछ खत्म हो जाता है। दुकानदार इस बात से परेशान हो चुके हैं तथा प्रशासन के दिमाग की अब बत्ती जली है और प्रशासन ने भी सोचा कि आखिरकार पिछले कुछ महीनों में ऐसा क्या हुआ कि कंडोम की खपत कई गुनी बढ़ गई है। और तब पता चला कि जो नए नए लड़के हैं वह कंडोम का इस्तेमाल नशे के लिए कर रहे हैं। आपका भी दिमाग चकरा गया होगा कि अब भाई साहब यह नया वाला नशा क्या है जो कंडोम से हो रहा है। आपने सुलेशन के बारे में सुना ही होगा, कमलेश सुलेशन वाला तो आपको याद ही होगा। ठीक इसी प्रकार से अब कुछ नए नए प्राणी पैदा हुए हैं जिनको कंडोम से नशा हो रहा है। कई लोगों का तो यह सुनकर ही होश उड़ जा रहा है कि आखिरकार अब भला कंडोम से नशा कैसे हो सकता है। लेकिन इनका दिमाग और जुगाड़ देकर मन करेगा कि सात तोपों की सलामी दिलवा दी जाए। अब सोचिए ना कि किसके दिमाग में सबसे पहले आया होगा कि भला कंडोम से भी नशा हो सकता है, और फिर कंडोम का स्टॉक देखते ही देखते खत्म होने लगा और अब प्रशासन की दिक्कत बढ़ गई है कि इसको रोका कैसे जाए। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह वीडियो रोडवेज के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो वन वे टैक्सी सर्विस और कारपूल की सुविधा देता है। वन वे टैक्सी सर्विस का मतलब कि अगर आप कहीं से भी कहीं जाने के लिए टैक्सी बुक करते हैं इस ऐप के जरिए, तब आपको सिर्फ एक तरफ से का भाड़ा लिया जाएगा। यह कहते हैं कि हम आपके पैसे को जो भाड़ा लगता था, किराया लगता था, उसको आधा कर देंगे। बाकी बिहार का स्टार्टअप है तो आप अपने प्ले स्टोर को खोलिए और रोडवेज नामक ऐप है उसको डाउनलोड कीजिए और इनकी सर्विस लीजिए। बाकी अब वापस लौटते हैं लौटते हैं इस कंडोम वाले मुद्दे पर। मीडिया में जैसे ही इस बात की खबर आई कि पश्चिम बंगाल का कोई ऐसा शहर है जहां कंडोम के स्टॉक खत्म हो जा रहे हैं, तब सबका दिमाग चलने लगा कि आखिरकार ऐसा क्या हो रहा है। और दुकानदारों से पूछा गया तब पता लगा कि कंडोम का स्टॉक मंगाते हैं और कुछ घंटों में यह पूरा का पूरा खत्म हो जाता है। प्रशासन के दिमाग में जब यह बात आई तब उन्होंने अपना दिमाग दौड़ाया और कुछ दुकानदारों से पूछताछ की गई कि आखिरकार कौन से वो लोग हैं जो इतनी ज्यादा संख्या में कंडोम खरीद रहे हैं। और फिर दुकानदारों ने बताया कि वह सब के सब नए नए लड़के हैं। अब इसके बाद खबर आई कि जो नए नए लड़के हैं उस शहर के हैं, वह लड़के कंडोम का इस्तेमाल नशा करने के लिए कर रहे हैं। अब जैसा कि हम सब जानते हैं, साइकिल तथा मोटरसाइकिल या किसी भी गाड़ी के पंचर को बनाने के लिए जिस सुलेशन का इस्तेमाल किया जाता है, उस सुलेशन से कुछ नए नए वाले प्राणी नशा करते हैं। अब इसी प्रकार से कुछ नए नए खून वाले लड़के जिनको आदत लगी है कि अब हम लोग सुलेशन से नशा नहीं करेंगे बल्कि कंडोम से नशा करेंगे।
इसके बारे में बताते हुए लोग कहते हैं कि जो फ्लेवर्ड कंडोम होता है, यानी कि जिससे किसी प्रकार की सुगंध आती है, उसी कंडोम की डिमांड है और इसी को सूंघ कर या किसी अन्य विधि से जो नए नवेले लड़के हैं वो नशा कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि नए लड़के कंडोम को गर्म पानी में काफी देर तक छोड़ देते हैं और इसके बाद से इसका इस्तेमाल नशे के रूप में करते हैं, मतलब कि पानी से जो भाप निकलता है उसे वो सूंघ लेते हैं। पूरा का पूरा मामला पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर नामक शहर से सामने आया है, जहां अचानक से कंडोम की बिक्री बढ़ गई। बिक्री इतनी ज्यादा बढ़ गई कि दुकानदार परेशान हो गए। उनके पास कंडोम का स्टॉक आता था और कुछ घंटे में ही सब कुछ खत्म हो जाता था। धीरे धीरे यह बात प्रशासन तक पहुंची और फिर प्रशासन ने पूछताछ की, तब पता लगा कि कंडोम खरीदने वाले सारे के सारे नए लड़के हैं जिनकी उम्र 20 साल, 22 साल, 23 साल है और ये लड़के उस कंडोम का इस्तेमाल नशा के लिए कर रहे हैं। प्रशासन ने जांच पड़ताल की, दुकानदारों से पूछा और उसके बाद से यह बात सामने आई कि नशे के लिए कंडोम का इस्तेमाल किया जा रहा है और इसका जो उपयोग है वो बेतहाशा बढ़ रहा है। कुछ लोग उदाहरण देते हुए समझा रहे हैं कि जिस प्रकार से सुलेशन को सूंघने से नशा होता है, कुछ इसी प्रकार का इस्तेमाल युवा अब कंडोम के साथ कर रहे हैं और वे इसका उपयोग नशे के लिए कर रहे हैं। जैसा कि पश्चिम बंगाल के एक शहर से इस प्रकार की खबर आई, तब देखते ही देखते हर जगह इसकी चर्चा होने लगी और इसी सिलसिले में हमने सोचा कि आपको बताया जाए कि आखिरकार कैसे जो नए नवेले लड़के हैं वे नशे के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। कुछ जगहों पर बताया जा रहा है कि गर्म पानी में कंडोम को रखने से उसमें कुछ ऐसा कंपाउंड होता है जो टूटकर अल्कोहल बनता है, मतलब कि शराब, तथा इसी के कारण कंडोम से नशा होता है। अब इसी का उपयोग हमारे देश की युवा आबादी कर रही है। फिलहाल अब दुर्गापुर शहर में प्रशासन इस बात को लेकर चिंतित है तथा आम लोग भी चिंतित हैं कि इसका उपाय क्या हो सकता है। सबसे खास बात है कि अलग-अलग फ्लेवर्ड वाले कंडोम ही खरीदे जा रहे हैं और उसी का इस्तेमाल नशे के तौर पर किया जा रहा है। बाकी अब आपका क्या मानना है, आपका क्या सोचना है, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े हैं विशाल और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।